दोस्त रिखा और आज तस्वीर के इस सफर में मैं आपको ले चलने वाली हूँ कहाँ बता दूँ बता देते हैं आपको ले चलूँगे आज अम्बिकापर भारत के पुर्व मध्यभाग में स्थर्थ राचे है जो कि शत्रसकर के पुराने जिलों में से एक है और इसे मंदि इस देवी के नाम से जाना जाता है जिनका नाम है अम्बिका अम्बिका नाम की हिंदु देवी के नाम से इस जगा को जाना जाता है और इस देवी को इस दिले की सबसे ज़्यादा खास देवी के रूप में माना जाता है यहां का खास महत्व है इस देवी का यहां पर और 36 करके सबसे वड़े शहरों में से एक होने के अलावा अंबिकापुर दुरियां भर के परेचकों को अपनी तरफ आकरशित करता है क्यों करता है सब कुछ पताऊंगे आपको अंबिकापुर के बारे में लेकिन इस सफर में शुरुवात करते हैं इस कीत के साथ जुड़र ही आकाश्वाणी एफम गूर पर 100.1 में इस पर आपके साथ मैं आपकी दोस्री खा तस्वीर के इस सफर में आपके चले हम प्यार की सरगम तुही बता हम दम मेरे किसने ये जादू डाला आज हुआ मेरा दिल मत वाला हो दिल मत वाला हो दिल मत वाला खाबू में जिसके होए हुए थे आखर वो दिन आ गया थे जिसकी आरजू दिल मुडान पा गया संग है मेरा दिल वाला आज हुआ मेरा दिल मत वाला गाते चले हम प्यार की सरगम तुही बता हम दम मेरे किसने ये जादू डाला आज हुआ मेरा दिल मत वाला हो दिल मत वाला हो दिल मत वाला दामन में मेरे मोटी विखेरे ये कौन दिल में हसा बन के बाहर कौन जिन्दगी पेचा गया खापों को मेरे रंग डाला आज हुआ मेरा दिल मत वाला गाते चले हूँ चार की सरगम तुही बता हम तुम मेरे किसने ये जादू डाला वही आपका दिल मत वाला हो गया है तो कोई बात नहीं आप हमारे साथ जूमते गाते आगे-ागे बढ़ते रही क्योंकि आज हम आपको कहां ले चल रहे हैं ये तो मैंने आपको बता ही दिया अंबिकापर जहां अंबिकापर सरजुगा जिले में स्थित है यहां पर न सिर्फ देवी मंदिर है बहुत सारे ऐसे मंदिर है जो कि आप देख सकते हैं और इसके अलावा यहां पर सिर्फ धार्मिक स्थाल ही नहीं है कुछ ऐसी रहसे में जगा भी है जो कि आप यहां जाएंगे तो वो आपको अपनी तरफ आकरशित करेंगी जहां क्या है उन रहसे में जगाओं में खास यह भी मैं आपको बताऊंगी तो शुरुबात करते हैं कि यहां अगर आप जाते हैं तो आपको गूमना कहा कहा है एक जगा है यहां पर तादा पानी यहां तादा पानी यानि कि जैसा कि नाम से ही पता चलता है तादा मतलब गर्म और पानी मतलब पानी अंबिगापर ब्रहमन की अगर आप शुरुबात करते हैं तो आप यहां से कर सकते हैं और यह जगा जो है यहां की खासियत यह है कि यहां पर गर्म पानी का कुंड है, जो की जिले के पूरी भाग में स्थित है, यह कुंड साल भर खौलता रहता है, और यही वज़ए कि यहाँ पर रुजाना हजारों लाखों परिटकों का मजमा लगा रहता है, इस कुंड के पानी में काफी ओशदी गुंड है, यह यू कहूं कि तव पचा के रुगों के लिए यह काफी कारगर माना जाता है, और अगर आप इस पानी में नहाते हैं, तो आपकी जो भी स्किन प्रॉब्लम्स है, वो सब दूर हो जाती है, ऐसा विश्वास माना जाता है, यहाँ पर ऐसा विश्वास किया जाता है, और अगर बात करें कि इसक पर कभी पे जाएं तो इसे जरूर देखेगा क्योंकि ये सबसे खास अट्राक्शन्स में से एक है और यहां की यात्री यहां अक्सर जाते हैं और तभी उनकी यात्रा भी पूरी होती है क्योंकि इसके बिना तो बहुत सारी चीज़े हैं जो आप देखेंगे ही लेकिन ये ख जा सकते हैं महा माया मंदिर है अंबिकापुर में क्योंकि अंबिकापुर को टेंपल डाउन कहा जाता है आप यहां कई प्रसिद मंदर देख सकते हैं महा माया यानि की सती के 52 शक्ति पीठों मेंसे एक इसली यहां रोजान शुदाहलू का अच्छा खासा जमावड़ा रह जिनका अश्रवात पाने के लिए भक्त दूर दूर से यहाँ पर पहुंचते हैं और खास कर नवरात्री में यहाँ पर श्रधालों का मेला लगता है तो भई अगर आप जाते हैं इस दोरान तो यह आपके लिए यात्रा खास हो सकती है बताऊंगे और भी बहुत कुछ अंब हम तुम चोरी से बंधे एक डोरी से जैयो कहां एह जू हम तुम चोरी से बंधे एक डोरी से जैयो कहां एह जू हारे की गंधल है प्यार का आज हम तुम चोरी से बंधे एक डोरी से जैयो कहा ए हजूर कजरा वाली फिर तू ऐसे काहे निहारे इजित्वन के गोरी माने तो समझा जारे मतलब वाएक है एक है नैनन पुकार का दे हम तुम चोरी से बंधे एक डोरी से जैयो कहा ए हजूर जे हम तुम चोरी से, बंधे एक डोरी से, जैयो कहां एह जूर देखो बादर आए, पवन के फुखारे उल्पत मेरे जीती, आनारी पियारे आएगा रे मजा, रे मजाब जीत हार चाजे हम तुम चोरी से, बंधे एक डोरी से, जैयो कहां जैयो कहां एह जूर चलिए अब बढ़ चलते हैं आगे की तरफ और ले चलते हैं आपको रामगर्ड और सीता बिंगरा की तरफ रामगर्ड और सीता बिंगरा अंबिकापुर के वो खास जिस्थल हैं जो पौरानिक महतुर रखते हैं माना चाहता है कि वनवास के दौरान भगवान राम ने अपनी पतनी सीता के साथ यहां कुछ समय बिताया था सीता बिंगरा को सीता के पैत्रिक निवास के दौर पर चिन्नित किया जाता है हाला कि ऐसा को प्रमाण तो नहीं दिखता यहां पर लेकिन हां ऐसा कहा जाता है तो यकीनन ऐसा हो सकता है रामगर और सीता बेंगरा एक दूसरे से कुछ किलोमेटर के फांसले पर स्थेत है इसके अलावा यहाँ थोड़ी दूर आप आगे बढ़ेंगे तो थिंतिनी पत्थर भी आपको देखने को मिलेगा अंबिकापुर के परिटक जो है यहाँ पर जो गूमने के लिए लोग आते हैं वो इस जगाँ पर जरूर जाते हैं ये स्थल रामगर और सीता बेंगरा से आसानी से पहुँचा जा सकता है तिंतिनी एक बड़े आकार का एक रहसेमई पत्थर है जिस पर किसी छोटे पत्थर से चोट अगर आप करते हैं तो एक ध्वनी गुंचती हुई सुनाई देती है स्थानी लोकों का मानना है कि इस पत्थर में दैविय शक्ती है यही वर्ज़ है कि यहाँ पर रोजाना परिटकों का आना जाना लगा रहता है और यहाँ आने वाले आगन तुक पत्थर पर चोट करके ध्वनी का जो गुंचन होता है उससे सुनते हैं और इसके अलावा एक जगा है जिसका नाम है जोगी मारा गुफा कहते हैं कि जोगी मारा गुफा जो है वो बहुत ही खुबसूरत है और मुखे शहर से लगबख 40 किलोमेटर की दूरी पर है और 300 ईसा पूर्व से ये संबन रखती है गुफाओं की दिवारों पर आप राचेंज चतरगारी का लाकृतियां देख सकते हैं और यहां पर फूल पक्षी इंसानों और जानवरों के चित्र भी बने हुए है यहां से कुछ शिलाग लेक भी मिले हैं जिनसे पदा चलता है कि ये विश्व के पहले प्रेम संदेश हो सकते हैं तो भई हो सकता है कि ये कोई प्रेम गाथा कहते हूँ तो अगर आप यहां जाएंगे तो आप खुछ समझेंगे कि इस जगा का क्या महत्व है जरूर चाहिएगा जरूर देखेगा विलाथ ये गित सुनिये फिरागी की यात्रा पर ले चलूँगी सुनते रही तस्वीर जुड़े रही रिखा के साथ जर्दी कहे पुकार के ओ मुझे को चाहने वाले किस लिए बैठा हार के मेरा सब कुछ उसी कहे जो चूले मुझे को प्यार से धर्दी कहे पुकार के घर्दी कहे पुकार के कर दो चाहने वाले के है अजब सी बात जिस पे मुझे को हसना आए है अजब सी बात जिस पे मुझे को हसना आए जो मुझी से है वो मेरी माठी से शर्माए आपास मेरे मतवाले भरम ये क्यों बेकार के मेरा सब कुछ उसी कहे जो चूले मुझे को प्यार से धर्ती कहे पुकार के धर्ती कहे पुदार के आब रू जग में उसी की जो बस इतना जाने आब रू जग में उसी की जो बस इतना जाने फल चले एक हाथ में एक हाथ कलम को ठामे फिर तुझ पे सीस चुकेंगे सारे ही संसार के मेरा सब कुछ उसी कहे जो चूले मुझे को प्यार से धर्ती कहे पुकार के धर्ती कहे पुकार के ओ मुझे को जाहने वाले किसलिए बैठा हार के मेरा सब कुछ उसी कहे जो चूले मुझे को प्यार से धर्ती कहे पुकार के धर्ती कहे पुकार के धर्ती कहें भय हम बात कर रहे हैं अमभिकापुरकी और आपको इस यात्रा पर लेकर चले हैं और आपको बता दें कि अगर जुलाई अगस्त के मौसब में आप यहां पर जाते हैं ना। तो यहां इन एक महामाया पहार है जहाँ पर बहुत खुबसूरत बार्क है और इसकी खुबसूरती देखते ही बनती है इस मौसम में चारो तरफ हर्याली बहुत ही खुबसूरत लगती है और इस पहार की दृश्चे को बहुत ज्यादा लुभावना बना देती है अम्बिकापुर का खुबसूरत ऑक्सीजन पार्क कहा जाता है इसे हर दिन सेहकडो लोग ऑक्सीजन पार्क में प्रकृती का जो खुबसूरती है उसका अनुभव करने के लिए यहाँ पर आते हैं और सावन के महीनों में अगर आप यहाँ पर जाते हैं इस पार्क में तो इसके खुबसूरती में चार चांद लगे होते हैं क्योंकि यहाँ पर हर तरफ आपको फूल, हर्याली, सब कुछ नजर आएगा गर्मी के दिनों में पज़ड की वर्ज़र से यह थोड़ा सा विरान रहता है, हर्याली कम होती है, अगर जुलाई के थोड़ा अंत में आप यहाँ पर जाते हैं तो यह बहुत खुबसूरत आपको लगने वाला है अमिकापुर शहर के पुर्व दिशा में सरुजा की आराध्या देवी महा माया का मंदिर है, वही पार्स में ही महा माया पहार है और आप यहाँ पर अगर जाते हैं तो इन दोनों का आननद ले सकते हैं इस पाहार के उपर वनवे भाग ने यह पार्क बनाया है और जिसका उदगाटन किया गया था 2020 में तो इस पाहार की वज़े से इस पार्क की वज़े से आप इस जगह की खुबसूरती में चारचान लगे हुए हमेशा देख सकते हैं तो जरूर चाहेगा यहाँ पर जब भ फामली हरिटेज है और सिटिंग के लिए बहुत सारी जगह है तो सब चीजों का आप मजा ले सकते हैं वैसे आपको अमबिकापुर पहुंचना कैसे जरूर बताऊंगी लेकिन इस कीद के बाद जुड़े रही एफम गोल पर रिखा के साथ हुआ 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 है नि सुल्ता नारे चार का मौसम आया नि सुल्ता नारे चार का मौसम आया अर हाए रे हरी हरी चाया बोलो ना बोलो मुख से गोरी चुड़ी तुमरी बोले ये बत्या सुन सुन के जिया मेरा डोले मि सुल्ता नारे चार का मौसम आया बलंबबु आपे लर दी आया ये तावन आया जा वलंबबु आपे लर दी ये तावन आया जा मिल दै मुरे सैया जब तेरी बैया फिर धनी चैया मैं मचल के गां सुन जा करूं पैना तब मिले चैना तब हसे नैना जब तुझे मैं पाँ पिया मुरा जिया तुझे से लागा आजी कुई को से आये ही बता जा आहा बलंबबु आपे लर दी सावन आया जा सावन आया जा सावन आया जा ओनी सुलता नारे चार का मौसम आया अर हाय रे हरी हरी चाया बोलो ना बोलो मुख से गोरी चुड़ी तुमरी बोले मेह बत्या सुन सुन के जिया मेरा डोले तेनी सुलता नारे चार का मौसम आया आप लंब खुआ पे दर दी सावन आया जा सावन आया जा नी सुलता नारे नी सुलता नारे नी सुलता नारे प्या नारे क्तलता नात जी सुलता नारे हम सेर कर रहे थे अम्बिकापर के महा माया पहाड की जहां पर बना है oxygen park और oxygen park तो आपने घूमा वहाँ पर बहुत सारे रेस्टरांट्स हैं बहुत सारी ऐसी जगे हैं जहां पर आप गूम सकते हैं खा पी सकते हैं आराम कर सकते हैं बहुत कुछ है वहाँ देखने के लिए हर्याली तो है ही खुबसूरत फूलों से भरा रहता है सावन के मौसम में या ऐसे मौसम में जब पजड़ना हो यानि अभी तो नहीं अभी तो गर्मी है और गर्मी में आपको यहां पर हर्याली कम मिलेगी लेकिन हाँ बाकी चीज़े हैं यहां पर देखने के लिए जिन्हें आप देख सकते हैं और अगर मैं बात करूँ यहां पर इसी पहार पर बने हुए वाच टावर की तो ये बहुत ही खुबसूरत टावर है यानि कि इसकी खुबसूरती टावर होने की विचे से नहीं है इस वज़़े से है कि जब आप इस पर चड़ते हैं तो आपको पूरा अंबिकापुर आसानी से नजर आ जाता है और यहां से आप पूरे पार्क का नजारा भी बहुत आराम से ले सकते हैं 15 हेक्टेर में तयार किया गया है पार्क और ऐसा माना जा रहा है कि भविश्य में इसका और भी विस्तार किया जा सकता है और परिटनस्थल का ये पहार मॉडल बनेगा तो भाई बहुत ही खुबसूरत है ये जरूर देखेगा यहां पहुँचकर और अगर आप जाना चाहते हैं अम्बिकापुर तो कैसे जाएं अगर आप सडक मार्क से जाते हैं तो अम्बिकापुर अलग-अलग शहरों से अलग-अलग राजियों से बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है तो आप किसी भी सड़क मार्क को अपना कर यहाँ पहुंच सकते हैं रायपूर से अमेकापूर पहुंचने के लिए 310 किलोमेटर के लगभग का सफर आपको करना पढ़ सकता है बिलासपूर से अगर आप जाते हैं तो 210 किलोमेटर का सफर आपको करना पढ़ सकता है रायगर से अगर आप जाएंगे तो 210 किलोमेटर के ही आसपास है इसी तरह मध्यप्रदेश, उतरप्रदेश, छारकंड, उड़ी से अभुपाल दिली हर जगह से इसकी connectivity बहुत अच्छी है तो आप कहीं से भी यहाँ पर पहुँच सकते हैं by road और अगर आप जाना चाहें rail mark से तो सरगुजा जिला मुख्याले अंबिकापुर का जो rail mark है वो उससे जुड़ा हुआ है इसके अलावा अंबिकापुर शेहर के मुख्य मार्ग देवी गंज रोड पर इस्थित गांधी चौक से रेल विस्टेशन की दूरी जो है वो लगभग 5 किलो मीटर है यहाँ से टेंपो, टेक्सी या फिर कोई भी ऐसा लोकल ट्रांसपोर लेकर आप यहाँ पर आसानी से पहुँच सकते हैं बस अंबिकापुर तक सीधे आती है और जब आप ट्रेन अनुपुर मयानी की मध्य प्रदेश पर होते हैं तो अंबिकापुर तक आपको यह आसानी से आप इसके बाद पहुँच सकते हैं तो यह एक आसान तरीका है कि अगर आप रेल मार्ग से यहाँ पर जाते हैं पर 310 किलो मेटर की दूरी का जो सफर है वो तैगर के यहाँ पर आप आसानी से पहुच पाएंगे यानि कि अगर मैं बात करूं निकर्तम हवाईयडे की तो वो है स्वामी विवेकानन्द हवाईयडा جो की 36 कड़ राजी की राजधानी राएपुर में स्थित है तो आप यहां पर आसानी से पहुँच पाएंगे और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ यहां के सुच्चता की तो बहुत ही खुबसूरत है यह जगा बहुत साफ सुत्रा है यह और इसे सबसे सुच्च शहरों में से एक माना जाता है देश के तो यह तो हुआ कि आपको यहां पर कैसे पहुचना है और इसके खासित क्या है और भी कुछ बताओंगे आपको इस जगा के बारे में इस केट के बात जिड़े रही है फम गोल्ड के साथ जब से आखें हो गई तुमसे चार इस धरती पर जब से आखें हो गई तुमसे चार इस धरती पर अदम कदम पर मचल रहा है प्यार इस धरती पर जब से आखें हो गई तुमसे चार इस धरती पर जब जब देखूं रूप तुम्हारा याद वतन की आए जब जब देखूं रूप तुम्हारा याद वतन की आए जैसे मीरा इक तारे पे जीत शाम के गाए अमर प्यार के छेडे तुमने तार इस धर्दी पर अमर प्यार के छेडे तुमने तार इस धर्दी पर जब से आखे हो गई तुमसे चार इस धर्दी पर लहरा कर तुम इन बाहों में आ जाती हो ऐसे बहदी बहदी नदिया सागर से मिल जाए जैसे कहां से आई ये गंगा की धार इस धर्दी पर जब से आखे हो गई तुमसे चार इस धर्दी पर जुकी जुकी ये लंबी पल के ये जुलफों की चांग जुकी जुकी ये लंबी पल के ये जुलफों की चांग बसा हुआ है इस चांग में रंग रूप का गाउं बसा हुआ है इस चांग में रंग रूप का गाउं बन जाओ अब मेरे गले का हार इस धरती पर जब से आखें हो गई तुम से चार इस धरती पर अदम कदम पर मचल रहा है प्यार इस धरती पर तो हम घुम रहे हैं अंबिकापुर और यहां पर अगर मैं बात करूँ तो कई नदिया इसके सुन्दर तराशे हुए इलाके से होकर बहती है जो यहां की प्राकरती खुबसूरती में चांचार लगा देती है पिछले युगों के पुरा तात्विक अवशेश अंबिकापुर में मौझूद है यहां तक की प्राजीन मंदिरों और बहुत स्थूपों के रूप में कई धार्मिक भक्तों को साल भर यह अपनी दहलीज पर आकर्शित करता है इस शेत्र की अगर बात करें तो जो पुरा राजस्व है खास तोर पर कोईला और वाकसाइट जैसे खाने जिस संसाधनों का बड़े पैमाने पर यहां पर खनन किया जाता है जिसके वज़े से आता है स्थाने लोग यहां पीडियों से रह रहे हैं और ज्यादा तर पांडवों और कौर्वों की जनजातियों के हैं उनका मानना है कि वो महाभारत के पांडवों और कौर्वों की वन्चरश है पहाडियों, पहाडों, गुफा, मंदिरों, जर्नों और ऐसे कई अन्य आकरशनों की वज़े से ये जगा अंबिकापुर जो है वो तेसी से परिटन मानचित्र पर अपनी पहचान बना रहा है और लगबग बारवी शताब्दी का कल्चुरी यूग अंबिकापुर के सरगु पहाड़ जर्नों में से एक है तो अगर आप प्रकृति के उपहार के बीच अपने परिवार और अपने दोस्तों के साथ यहाँ पर वक्त बिताना चाहते हैं तो ये बहुत अच्छी जगा है आपको जरूर जाना चाहिए मैं तो आपसे यही कहूंगी कि अगर आपके पास वक्त है तो यहाँ पर जरूर जाए क्योंकि बहुत सारे वाटर फॉल्स, बहुत सारे से पॉइंट्स, बहुत सारे से मंदिर गुपाई, पहाड़, हिल्स, हर्याली, पार्क सब कुछ तो है यहाँ पर देखने के लिए तो फिर इंतजार किस बात का है जब भी वक्त मिले पहुच जाएए, अम्बिकपर गुस्ता खिमा, एक पूल तेरे जूडे में, कह दो तो लगा दू मैं गुस्ता खिमा, गुस्ता खिमा गे रूप, हसी भूप, बहुत खूब है लेके गुर्फट के बिना ठ्वीता चहरा तेरा रंगी गे रूप, हसी भूप, बहुत खूब है लेकिन गुल्पत के बिना ठ्वीता चहरा तेरा रंगी एक दीप मुहबत का कह दो तो जला दू मैं गुस्ता खिमा, गुस्ता खिमा गेहरे पे गिरी जुल पे कह दो तो हगा जू मैं गुस्ता खिमा, गुस्ता खिमा इसे के साथ रेखा लेती है इजाजत आपसे कुछी दिर में आशिश रहेंगे आपके साथ लेकर वो जो एक फिल्म थी और उससे पहले आप सुन सकेंगे हिंदी अंग्रेजी में समाचार आज के लिए मुझे दीजिए इजाजत फिर किसी रोज किसी और सफर में होगी आपसे मुलाकात सुन्दे रही, FM गूट सुन्दे रही, FM गूट कह दो तो दिखा दो मैं तो बुस्ताखी मां तो बुस्ताखी मां कहरे पे गिरी जुल पे जह दो तो हज़ा दो